हेलो दोस्तों, आज हम लोग class 10th के संस्कृत का मॉडल सेट नंबर 4 देखेंगे, जो एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। एग्जाम में बहुत ही क्वेश्चन इससे पूछा हुआ है और इस बार एग्जाम में इस इस मॉडल सेट से कम से कम 4 या 5 क्वेश्चन जरूर रहेंगे, इसलिए आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और इससे पहले हम लोगों ने 3 मॉडल सेट पढ़ चुके हैं, यदि अभी तक उसको नहीं देखें तो पहले उसको भी देख लीजिएगा, प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिएगा। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। यदि आप लोग पहले जानते हैं तो उसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताने का प्रयास कीजिएगा। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर। करा विजयांगा, विजयांका, इसको बोलते हैं विजयांगा, विजयांका का काल किस शतक में माना जाता है? विजयांका जो थी वह किस काल का, मैंने इसका शतक किस काल का था, किस काल का था? तो कैसा शतक था? तो आठवीं शतक। कौन था? था आठवीं शतक था, मैंने अष्टम। क्या था? अष्टम। विजयांका का काल किस शतक में माना जाता है? तो अष्टम माने आठ, आठवीं शतक में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आधुनिक काल की संस्कृत लेखिका में कौन अति प्रसिद्ध है? आधुनिक काल की संस्कृत लेखिका में सबसे ज्यादा कौन प्रसिद्ध है? कौन प्रसिद्ध है? तो कौन प्रसिद्ध था? पंडित क्षमा राव। कौन थे? पंडित क्षमा राव। कौन प्रसिद्ध है? पंड-, कौन लेखिकाओं में प्रसिद्ध है? तो पंडित क्षमा राव, पंडित क्षमा राव। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा वनमाला भवाल, भवालकर किस काल की संस्कृत कवित्री थी? वनमाला जो थी वह वनमाला, वनमाला मवालकार, मवालकार वह भवालकर लिखा गया, वहाँ म है, मवालकार किस काल की कवित्री थी? किस काल की कवित्री थी? कौन काल का? तो वर्तमान काल का। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी? विजय भट्टारिका जो थी वह किसकी पत्नी थी? विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी? तो किसकी पत्नी थी विजय भट्टारिका? किसकी पत्नी थी विजयंका? विजय भट्टारिका जो किसकी पत्नी थी? तो चंद्रादित्य की, चंद्रादित्य की पत्नी थी। चालुक्य वंश के राजा चंद्रादित्य की पत्नी थी, चंद्रादित्य की पत्नी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आगवल्स ने अपनी पत्नी को शिक्षा दी, किसकी शिक्षा दिया था? आगवल्स ने अपनी पत्नी को क्या चीज का शिक्षा दिया था? आगवल्स की पत्नी कौन थी? मैत्रेयी। आगवल्स की पत्नी कौन थी? मैत्रेयी। अर्थात मैत्रेयी को आगवल्स ने कौन सी शिक्षा दिया था, माने किसकी शिक्षा दिया था? ये भी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है।
तो आत्म तत्व का, किसका दिया था? आत्म तत्व का शिक्षा दिया था, मतलब आत्मा के बारे में बताया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पंडित क्षमाराव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? पंडित क्षमाराव द्वारा रचित जो है गीता किसके द्वारा प्रभावित है? सत्याग्रहित गीत जो है, सत्याग्रहित गीत है, गीता ने किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? तो किसके द्वारा? तो गांधी द्वारा, गांधी, महात्मा गांधी द्वारा, महात्मा गांधी द्वारा प्रभावित है, महात्मा गांधी द्वारा प्रभावित है, यानी गांधी दर्शन द्वारा प्रभावित है, प्रभावित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कंपन राय की रानी कौन थी? कंपन राय की जो थी रानी वह कौन थी? ये भी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। कंपन राय की रानी कौन थी? कौन थी? चलिए तो कौन थी कंपन राय की रानी कौन थी? तो गंगा देवी। कौन थी? गंगा देवी, जिन्होंने मतलब गंगा देवी ने मधुरा विजयम को रचना किया था। मधुरा विजयम, विजयम का रचना किसने किया था? गंगा देवी ने। किसकी याद में? तो अपने पति, अपने पति कंपन राय के याद में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वरदाम्बिका परिणय चंपू किसकी रचना है? वरदाम्बिका परिणय चंपू जो है वह किसकी रचना है? ये भी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। किसकी रचना? वरदाम्बिका परिणय जो है किसकी रचना है? तो तिरुमलांबा की। तिरुमलांबा की किसका है? तिरुमलांबा की। किसका है? तिरुमलांबा की। वरदाम्बिका परिणय चंपू किसकी रचना है? तिरुमलांबा की। और तिरुमलांबा कौन थी? तिरुमलांबा कौन थी? तो अच्युत राय की रानी, अच्युत की रानी, अच्युत राय की रानी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कराए लौकिक संस्कृत साहित्य में प्राय किन कितने कवित्रियों के पद मिलते हैं? लौकिक संस्कृत साहित्य में प्राय कितनी कवित्रियों के पद मिलते हैं? कितने कवित्रियों के पद मिलते हैं? तो कितने के? चालीस। कितने मिलते हैं? चालीस। कितने कवित्री के मिलते हैं? चालीस का मिलता है। कितना मिलता है? चालीस का, माने चतवारिस सत, चतवारिस सत माने चालीस का। कितना का मिलता है? चालीस का मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सर्व शुक्ला सरस्वती किसे कहा जा, किसने कहा? सर्व शुक्ला सरस्वती जो है किसने कहा था? सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा? किसने कहा था? किसने कहा था? डांडी ने। सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा था? सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा था? डांडी ने। सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा? डांडी ने। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो सर्व शुक्ल शुक्ला सरस्वती किसने कहा था? डांडी ने कहा था।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा गंगा देवी का समय क्या था? गंगा देवी जो थी उनका समय क्या था? तो कैमा सदी था? तो चौदहवीं सदी। गंगा देवी का समय कौन था? चौदहवीं सदी था, जो मधुरा विजयम की रानी थी। आगे बढ़ते हैं। आधुनिक काल की संस्कृत कवित्री कौन है? इनमें से कौन जो है आधुनिक काल की संस्कृत कवित्री है? आधुनिक काल की संस्कृत कवित्री है तो कौन है? पंडित क्षमा राव। कौन है? पंडित क्षमा राव। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ऋग्वेद में कितनी मंत्र दर्शनवती ऋषिकाओं का उल्लेख मिलता है? ऋग्वेद में जो है कितने मंत्रवती का उल्लेख मिलता है? ऋग्वेद में कितने मिलता है? तो चौबीस। ऋग्वेद में कितने मिलते हैं? चौबीस का। ऋग्वेद में कितने मिलते हैं? चौबीस का। चतुर्विंशति, चतुर्विंशति माने चौबीस का। कितना का? चौबीस का मिलता है। ऋग्वेद में कितना मिलता है? चौबीस का। और अथर्ववेद में कितना? पांच का। ऋग्वेद में कहेगा तो चौबीस का मिलता है और अथर्ववेद में कितना? पांच का। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आगवल्स की पत्नी कौन थी? आगवल्स की पत्नी कौन थी? तो कौन थी? मैत्रेयी। आगवल्स की पत्नी कौन थी? मैत्रेयी। आगवल्स की पत्नी कौन थी? मैत्रेयी। इतने भी ऐसे भी क्वेश्चन आ रहे हैं, सब एग्जाम में पूछे हुए हैं, एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। महाभारत में किस लेखक द्वारा उल्लेखित मिलता है? महाभारत में किस लेख का उल्लेख मिलता है? इनमें से कौन लेख हैं जिनका महाभारत में उल्लेख मिलता है? उल्लेख मिलता है किनका मिलता है? तो सुलभा का। सुलभा का, सुलभा का किसका महाभारत में उल्लेख मिलता है? सुलभा का। सुलभा का महाभारत में क्या मिलता है? उल्लेख मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर आगवल्स ने आत्मतत्व की शिक्षा किसको दी? आगवल्स ने आत्मतत्व की शिक्षा, आत्म तत्व की शिक्षा किसको दिया था? तो अपनी पत्नी मैत्रेयी को। किसने दिया था? अपनी पत्नी मैत्रेयी को। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है? वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है? इनमें से कौन जो है वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका है? तो कौन है? तो मिथिलेश कुमारी मिश्र। मिथिलेश कुमारी मिश्र। और एक और कोई दो तीन गो हैं, पुष्पा दीक्षित, पुष्पा दीक्षित, वनमाला मलबा, मालवकार, मालवकार। ये तीन कवित्री वर्तमान के लिए महत्वपूर्ण है। कौन? पुष्पा दीक्षित, वनमाला मलावकार, मिथिलेश कुमारी मिश्र, तीन ही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। संस्कृत साहित्य लेखिका में सर्व शुक्ला सरस्वती किसे कहा गया है? सर्व शुक्ला सरस्वती जो है किसको कहा है, कहा गया है?
सर्व शुक्ला सरस्वती किसको कहा गया है? किसने कहा था? तो डांडी ने कहा था, डंडी ने कहा था, लेकिन किसको कहा था? तो किसको कहा था? सर्व शुक्ला सरस्वती किसको कहा था? तो विजयांका को। किसको कहा था? विजयांका को। विजयांका जो है सर्व शुक्ला सरस्वती कहे जा, कहे जा, कहा गया है। विजयांका को क्या कहा गया? सर्व शुक्ला सरस्वती। किसके द्वारा? तो डांडी के द्वारा, डांडी के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आधुनिक संस्कृत लेखिका में कौन प्रसिद्ध है? आधुनिक संस्कृत लेखिका में कौन सा जो है बहुत प्रसिद्ध हुआ है आधुनिक में? तो कौन है? पंडित क्षमाराव। कौन है? पंडित क्षमाराव। और ये सभी जो हैं मिथिला कुमारी मिश्र, पुष्पा दीक्षित एवं मानवकार, वो सब है आधुनिक वर्तमान के लिए। क्या है? वर्तमान के लिए। आगे बढ़ते हैं। संस्कृत साहित्य लेखिका पाठ में किसके महत्व का वर्णन किया गया है? किसके महत्व का वर्णन किया गया है? संस्कृत लेखिका पाठ में किसके महत्व का वर्णन किया गया है? तो किसके महत्व का वर्णन किया गया है? तो स्त्री का। किसका वर्णन किया गया है? स्त्री का। किसका? स्त्री का। इसमें स्त्री का ज्यादा महत्व दिखाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंद्राणी का वर्णन किस वेद में है? इंद्राणी का वर्णन जो है वो किस देश में मिलता है? इंद्राणी का वर्णन किस देश में मिल, किस वेद में मिलता है? किस वेद में मिलता है? चलिए, तो किस वेद में मिलता है? तो साम वेद में। किसमें? साम वेद में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अच्युत राय की रानी कौन थी? अच्युत राय की रानी जो कौन थी? पहले बता चुके हैं अच्युत राय की रानी कौन थी? तो कौन थी? तिरुमलांबा। कौन थी? तिरुमलांबा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अथर्ववेद में कितनी मंत्र दर्शनवती का वर्णन किया है? उन्हें कितने वेद ऋषिकाओं का वर्णन किया गया? अथर्ववेद में कितनी का वर्णन किया गया है? तो कितना का? तो पांच का। अथर्ववेद में कितनी ऋषियों का वर्णन किया गया, ऋषि पत्नियों का वर्णन किया गया है? तो पांच का। कितना? पांच का। और ऋग्वेद में कहेगा तो चौबीस, अथर्ववेद में पांच, सॉरी चालीस, चौबीस, चौबीस कितना कहेगा? चौबीस। ऋग्वेद में कहेगा तो चौबीस, ऋग्वेद में कहेगा तो कितना? चौबीस। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पुरुष और नारियों के सहयोग से किसकी गाड़ी चलती है? पुरुष और नारियों के सहयोग से, स्त्री के सहयोग से किसकी गाड़ी चलती है? तो समाज की। किसकी गाड़ी चलती है? समाज की। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कंपन राय की रानी कौन थी? कंपन राय की रानी कौन थी? कंपन राय की रानी कौन थी? तो कंपन राय की रानी कौन थी? तो गंगा देवी। गंगा देवी।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करक जनक की सभा में शास्त्र कुशल शास्त्र कुशल कौन थी, कौन विदुषी रहती थी? जनक की सभा में शास्त्र कुशल कौन विदुषी रहती थी? तो कौन रहती थी? तो गार्गी। कौन रहती थी? गार्गी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आधुनिक संस्कृत संस्कृत साहित्य लेखिका में कौन प्रसिद्ध है? आधुनिक संस्कृत साहित्य लेखिका में कौन जो है सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है? कई एक बार पूछ दोहरा रहा है, तो कौन है? तो पंडित क्षमा राव। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा षडचरितम की रचना किसने की? षडचरितम की रचना, शंकर चरितम की रचना किसने की? शंकर चरितम, षडचरितम नहीं बल्कि शंकर चरितम की रचना किसने किया था? तो किसने किया था? तो पांडुरंग। किसने किया था? पंडित क्षमा राव, पंडित क्षमा राव, पंडित क्षमा राव। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मधुरा विजयम महाकाव्य किसकी रचना है? रचना किसने की? मधुरा विजयम जो है ये रचना किसने किया था? तो किसने किया था? तो गंगा देवी। किसने किया था? गंगा देवी ने। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मीरा लहरी की लेखिका कौन है? मीरा लहरी की लेखिका कौन है? मीरा लहरी की लेखिका जो है कौन है? तो मीरा लहरी की लेखिका कौन है? तो पंडित क्षमा राव। कौन है? पंडित क्षमा राव। मीरा लहरी हो गया, सत्याग्रह गीत हो गया, कथा मुक्तावली हो गया, विचित्र परिषद यात्रा, ग्राम ज्योतिष, ये सभी जो है किनके लेखक हैं? तो इनके लेखक कौन है? मीरा लहरी के लेखक है। मीरा लहरी के मतलब कहेगा तो पंडित क्षमा राव। ये सभी किसके हैं? पंडित क्षमा राव के लेखक हैं, पंडित क्षमा राव लेखक हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देशभक्ति का विग्रह क्या है? देशभक्ति, देशभक्ति का विग्रह क्या है? तो देशस्य, देशस्य भक्तिया, देशस्य भक्तिया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है? बहुव्रीहि का समास का उदाहरण में से कौन सा है? तो कौन सा है? तो लंबोदर। कौन है? लंबोदर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देह रक्षा में कौन सा समास है? देह रक्षा में कौन सा समास है? देह रक्षा में कौन सा समास है? कौन सा है? तो तत्पुरुष। कैसा समास है? तत्पुरुष। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। त्रिभुवनम में कौन सा समास है? त्रिभुवनम में कौन सा समास है? तो कौन सा है? तो द्विगु। कौन सा समास है? द्विगु। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। साहित्य, साहित्य, साहित्य इतिहास, साहित्य इतिहास का विग्रह कौन सा है? साहित्य इतिहास का विग्रह कौन सा है? विग्रह कौन सा है? कौन जगह? साहित्यस्य इतिहास, साहित्यस्य इतिहास।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रूपस्य योगम का समस्त पद कौन सा है? रूपस्य योगम का समस्त पद कौन सा है? तो रूपस्य योगम का समस्त पद कौन हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा? तो अनुरूपम। क्या हो जाएगा? अनुरूपम। रूपस्य का क्या हो जाएगा? अनुरूपम। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर्मधारय समास का उदाहरण कौन सा है? कर्मधारय समास का उदाहरण जो है इनमें से कौन सा जो है कर्मधारय समास है? कर्मधारय समास है। चलिए तो कौन हो जाएगा? तो महापुरुष। क्या हो जाएगा? महापुरुष स। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अशांति किस समास का उदाहरण है? अशांति जो है किस समास का उदाहरण है? तो न्याय समास। किसका? न या समास। ऐसे लिखा है न और ये वाला होता है य, न्याय समास। किसका? न्याय समास का उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर अर्थ भावे का विग्रह क्या है? अर्थ भावे का विग्रह क्या है? अर्थ भावे का जो है वह विग्रह क्या है? तो क्या है? अर्थ अर्थस्य अभावे। अर्थस्य अभावे क्या है? अर्थस्य अभावे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कह रहा है कि धर्म च अर्थ च काम च का समस्त पद क्या होगा? धर्म च अर्थ च काम च का समस्त पद क्या होगा? तो समस्त पद क्या होगा? धर्मो धर्मा रथ कामा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बस इतना ही है, चार से क्वेश्चन है। आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलेगा अगले वीडियो में।